हे गाइस आज की वीडियो सीडीएस में वो पांच गलतियां जो आप जीएस के पेपर में करनी है। आप ये मान लीजिए ये वीडियो जो मैंने पांच बार गलती करी है, लगभग ढाई साल का एक्सपीरियंस <laughs> आपके सामने रख रहा हूँ। आपको ये गलतियाँ बिल्कुल नहीं करनी है, वरना आपकी सीडीएस में तो बैंड बजने ही वाली है। ओके भाई, तो एक एक करके सबको ट्रैकल करते हैं और आज मैं चलते फिरते ही वीडियो बनाऊंगा, कुछ नया करने का ट्राई करते हैं। सॉरी। तो आज की जो पांच मिस्टेक हैं वो जीएस के बारे में, जीएस में आपको क्या गलतियाँ करते हैं वो उन पर ध्यान दीजिए। तो सबसे पहली और सबसे बड़ी और सबसे कॉमन जो मिस्टेक है वो मैक्सिमम बहुत सारे लोग करते हैं, वो है जीएस को ज़रूरत से ज़्यादा टाइम देना, लगभग छः सात घंटे केवल जीएस ही पढ़ना। अब आप बोलोगे छः सात घंटे हम जीएस, हम तो पूरा मिला के ही पढ़ पा रहे सीडीएस के लिए, और आप बोल रहे हो छः सात घंटे जीएस पढ़ना, तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बिल्कुल नहीं है। ये उनके लिए जो वास्तव में सीरियसली जीएस में इतना ज़्यादा टाइम देते हैं, जो बहुत ज़्यादा है छः घंटे जीएस पढ़ना। ठीक है भाई, आपका शेड्यूल टाइम टेबल ऐसा होना चाहिए। ओटी वालों के लिए ठीक है, छः घंटे आप दे सकते हैं, इंग्लिश में तीन घंटे, नौ दस घंटे हो गए, आपके काम सही चलेगा। लेकिन अगर आप I M A F A की तैयारी कर रहे हैं तो टाइम को इक्वली बांटिए। अगर आप चार चार घंटे देंगे तीनों में तो मोर देन सफिशियंट है। ठीक है भाई, अब ये मुझे नहीं पता है आप लोग कैसे क्या कितना पढ़ेंगे, लेकिन आपको टाइम को लिमिटेड करना है, क्योंकि जीएस में ज़्यादा मार्क्स लाना बहुत ज़्यादा टफ होता है rather than other subject English and maths. Okay, तो फर्स्ट मिस्टेक यही है। मैंने थर्ड अटैम्प्ट में लगभग जीएस को छः से सात सात घंटे दिए थे और वहाँ पे मैंने मैथ्स को कॉम्प्रोमाइज़ किया था, क्योंकि उससे पहले मेरे मैथ्स में सिक्सटी फाइव मार्क्स आ चुके थे, तो इस वजह से हालत ख़राब हुई और जीएस की वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। ठीक है भाई, सेकंड पॉइंट है, लोग बाग हिस्ट्री को इग्नोर करके जाते हैं पूरी तरीके से, तो मेरा तरफ से सलाह है आप हिस्ट्री को ज़रूर पढ़ें, कम से कम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ें। ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री, विजयनगर साम्राज्य, इतना कर लीजिए, बहुत सही रहेगा। तो सेकंड जो मिस्टेक है वो हिस्ट्री इग्नोर नहीं करनी है। अपनी थर्ड मिस्टेक पर आते हैं। जो लोग मैथ्स के स्टूडेंट होते हैं नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में, जिन्हों के पास मैथ होती है, वो बायोलॉजी से बहुत ज़्यादा डरते हैं और बायोलॉजी इग्नोर करते हैं। आपको बायोलॉजी बिल्कुल इग्नोर नहीं करनी है, बायोलॉजी आपको करनी ही है। ठीक है भाई, साइंस के थर्टी क्वेश्चंस आप उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा जितने सही करेंगे उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो बायोलॉजी को अवश्य पढ़ें, सबसे पहले पढ़ें। नाइन टेंथ एन सी ई आर टी करनी है साइंस की तो इजीली हो जाएगी। ठीक है, तो थर्ड मिस्टेक है बायोलॉजी। फोर्थ एक्चुअली मिस्टेक्स बोलिए या फिर आप ये बोलिए आपकी प्रेफरेबल चॉइस है, मैं इस पर कमेंट वैसे करना नहीं चाहिए, बट मैं बताता हूँ कि डेली करंट अफेयर्स करना बकवास होगा एक तरह से। आप जो है मंथली करंट अफेयर्स करें सीडीएस के लिए सफिशिएंट है, अगर आप मगर अगर आप डेली कर पा रहे हैं, डेली रिवीजन कर पा रहे हैं उन सब का तो सही है, लेकिन अगर आप मंथली कर रहे हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, तो इसे मिस्टेक में काउंट नहीं करते हैं, ये मेरी तरफ से आप फ्री एडवाइस मान लीजिए, मंथली जो है सफिशिएंट रहता है। चौथा जो पॉइंट है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि उसमें आती है आपकी प्रैक्टिस। आप लोग जीएस की theory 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 पढ़ते जाते हैं और प्रैक्टिस करते हैं, ज़ीरो, या सिर्फ बहुत कम क्वेश्चन, उनसे कुछ नहीं होने वाला। आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक जितने भी ज़्यादा पी वाई क्यू क्वेश्चंस लगा पाएंगे, स्टेट पी सी एस के क्वेश्चंस लगा पाएंगे, सी जी एल के लगाइए, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा जीएस के लिए, ठीक है। लूसेंट वगैरह, अरिहंत, जहाँ से भी आपको मिल रहे हैं क्वेश्चंस लगाइए, कम से कम प्रीवियस ईयर तो लगाने ही हैं, मस्ट। तो फोर्थ मिस्टेक हो गई, हम कम प्रैक्टिस करते हैं। पांचवी मिस्टेक देखिए, पांचवी एक मेरी तरफ से एडवाइस है, आप इसे मिस्टेक्स ना मानें। आप जो है जीएस का, जैसे कि मैंने बोला कि लिमिटेड रखना है, तो लिमिटेड रखने के लिए आप एक एक सब्जेक्ट स्किप कर सकते हैं, और वो है इकोनॉमिक्स, क्योंकि इकोनॉमिक्स से क्वेश्चंस जो है वो काफ़ी कम आते हैं, लगभग टेन क्वेश्चंस के राउंड आते हैं, ठीक है। तो आपकी ये पांच चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी ही रखनी है। आपको सबसे पहले वेटेज पता होना चाहिए कि साइंस के थर्टी क्वेश्चंस आ रहे हैं, polity, geography, history, current affairs, twenty twenty questions अस्सी है, तीस उसके एक सौ दस, इकोनॉमिक्स के दस, ठीक है। तो आप ये ऐसा नहीं है कि फिक्स है, ऊपर नीचे होते रहते हैं दो तीन क्वेश्चंस, लेकिन इतना आता ही आता है लगभग, ठीक है। तो बस गाइस, मुझे नहीं पता आप लोग इन चीज़ों को कितनी सीरियसली लेंगे, बट सीरियसली ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करने वाली हैं। आप इनको इग्नोर मत करिए बिल्कुल भी, किसी भी हालत में। जो भी पॉइंट्स बताए हैं, बायोलॉजी पर ध्यान देना है मतलब देना है, हिस्ट्री में आपको मॉडर्न हिस्ट्री करनी है मतलब करनी है, ज़रूरत से ज़्यादा टाइम नहीं देना है ये मतलब नहीं ही देना है, बायोलॉजी को इग्नोर नहीं करना है मतलब नहीं करना है। आप मेरा यकीन मानिए, आप जियोग्राफी हिस्ट्री कितना भी पढ़ लीजिए, है ना, और बायोलॉजी को उसको आधा का आधा पढ़ना होगा, उन दोनों मिला के आप दस क्वेश्चंस नहीं कर पाएंगे जियोग्राफी और हिस्ट्री में जितना बायोलॉजी में जल्दी कर लेंगे, ठीक है। और अगर आपको जीएस की पूरी स्ट्रेटजी की वीडियो देखनी है, कैसे कैसे कहाँ से क्या सोर्सेस वगैरह फॉलो करने हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और वही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और जय हिंद, good luck for your CDS exam.